हेलो दोस्तों, BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज जैसे कि आपको पता ही है, बर्गर किंग का I P O आया था और लगभग वन अपर सर्किट के साथ वन बंद हुआ था और एक सौ इकतीस परसेंट के डेब्यू पे ही आपको वन डे में ही इतने सारे रिटर्न्स आपको आपकी झोली भर दी थी और काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस इसने दे दिया था और काफ़ी बेहतरीन रिटर्न्स सबको मिला है। और दस परसेंट ही यहाँ पर केवल रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए था, तो काफ़ी लोगों को नहीं मिला and unfortunately I am one of them. तो कोई बात नहीं, अब एक नया I P O आ रहा है, जैसे कि आप सभी को पता ही है, आ, जिसका नाम है मिसेस बेक्टर्स, जो कि cookies and F M C G से रिलेटेड है। तो उसी से रिलेटेड हम बातें करने वाले हैं। एक वीडियो ऑलरेडी बताई थी, तो उसे ऊपर जाके देख लीजिएगा, उसमें सारी डिटेल्स है। शॉर्ट में हम थोड़ी थोड़ी डिटेल्स सारी कवर करेंगे, बट बिफोर that आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, हमारे channel boss of Indian share बाजार को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ, एज वेल एज इस वीडियो को जो आप देख रहे हैं लाइक कमेंट शेयर करिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि उन्हें भी इस I P O को बारे में पता चल जाए। बिफोर इन्वेस्ट करना चाहते हैं I P O में अलर्ट लगाना चाहिए नहीं, आप उन्हें उन्हें भी पता चल जाएगा। एज वेल एज अगर आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो नीचे डीमैट अकाउंट का लिंक मिल जाएगा, जो कि आपका फ्री में अकाउंट ओपन हो जाएगा। डीमैट किसके साथ? एंजल ब्रोकिंग के साथ। तो एंजल ब्रोकिंग फ्री में आपका demat account zero delivery charges के साथ ओपन कर रही है और एंजल ब्रोकिंग सेबी से रजिस्टर्ड है, तो आपको घबराने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो आइए बात करते हैं, सीधे आते हैं पॉइंट पे। तो पॉइंट क्या है, Missus Bectors food special I P O. तो इसका जो I P O आया है काफ़ी बेहतरीन I P O नज़र आ रहा है, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें हैं, क्योंकि कुकीज़ के मामले में भी हैं। इनके दो ब्रांड है actually, Cremica as well as English Oven. तो क्रेमिका जो है कुकीज़ बनाता है, ENGLISH OVEN की बात की जाए तो ब्रेड्स बनाते हैं, बंस बनाते हैं। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि मैंने ऊपर आपको आई बटन पे लिंक मिलेगा, तो उसमें आपको सारी की सारी चीज़ें पता चल जाएगी कि इनके जो बिस्किट है कौन कौन से, इनकी ब्रेड्स है तो कौन कौन सी है, किस किस सेक्टर में काम करते हैं, कौन कौन से प्रोडक्ट्स बनाते हैं, तो वो उसमें पूरी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। तो तो ये तो हो गई क्लियर कंपनी के बारे में। अगर कंपनी की बात की जाए तो केवल चार ही नॉर्थ इंडिया में ज़्यादा फेमस है, ओके, एंड नए नए प्रोडक्ट्स ये लॉन्च करती रहती है। अभी फ़िलहाल इन्होंने कुछ प्रोडक्ट्स लॉन्च किए हैं, तो कौन कौन से इन्होंने प्रोडक्ट लॉन्च किए अगर उसकी बात की जाए तो ये कंपनी गार्लिक ब्रेड, ओके, जैसे सब ब्रेड्स, पिज़्ज़ा पिज़्ज़ाज का जो नीचे का बेस होता है वो, as well as cheese garlic bread, bun fills and frozen cookies. ये कंपनी ने अभी सितंबर अप्रैल से सितंबर के बीच में इन्होंने अपने न्यू प्रोडक्ट्स इंट्रोड्यूस करे हैं मार्केट में, और इंडिया में ही नहीं बाहर के देशों में भी ये अपने आ, सामान को भेजते हैं, ओके, एक्सपोर्ट करते हैं, जो कि काफ़ी बेहतरीन बात है। और बर्गर किंग, मैकडी, के के एफ सी, तो ये जो बड़ी बड़ी चेन सप्लाईज है जो कि आपको दिखती है फास्ट फूड की, उसमें जो बंस जाता है, जिस जो आप बर्गर खाते हो उसका जो बन होता है मोस्टली यही कंपनी सप्लाई करती है। तो काफ़ी बेहतरीन बातें हैं, काफ़ी अच्छे पॉइंट्स है इसके।
तो कंपनी की नेगेटिव पॉइंट्स की बात की जाए तो कंपनी देखिए मोस्टली जो इनका एग्जिस्टेंस है वो नॉर्थ इंडिया में है और नॉर्थ इंडिया में यहाँ पर दिल्ली एन सी आर में आपको मिल जाएगा, एज वेल एज यहाँ पर पंजाब में मिल जाएगा, ओके, जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, एज वेल एज लद्दाख में इनके आपको प्रोडक्ट्स मिलते हुए नजर आएंगे। बट थोड़े बहुत ही कम एग्जिस्टेंस इनका और अराउंड the India है, तो शायद ये आगे चल के अपने आप को एक्सपेंड करे। तो अब बात करते हैं कि कितने का आई पी ओ आ रहा है, कितना आ रहा है। तो जैसे कि आपको पता ही है five forty point five four crore rupees का इनका I P O आ रहा है, जो कि I P O नहीं, अगर बात की जाए तो ओ एफ एस है। तो ओ एफ एस कैसे है? तो जैसे कि जैसे पाँच सौ करोड़ रुपए, पाँच सौ करोड़ रुपए किसकी जेब में जा रहे हैं? पाँच सौ करोड़ रुपए जा रहे हैं सीधे के सीधे प्रमोटर्स की जेब में, क्योंकि वो अपने शेयर्स सेल कर रहे हैं। और I P और I P O की बात की जाए, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग की, तो फ्रेश इशू की बात की जाए तो केवल इतना forty point five five four crore rupees का यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है, जो कि यूज़ होगा राजपुरा मैन्युफैक्चरिंग का पंजाब में एक प्लांट है, उसमें यूज़ होगा, उसके एक्सपेंशन में, उसके एक्सपेंड, ताकि वो उसे एक्सपेंड कर सके, उसमें आ, शायद कुकीज़ को और मात्रा बढ़ा सके। इस वजह से यहाँ पर यहाँ पर एक्सपेंड इसका इनका जो मैन्युफैक्चरिंग हब है राजपुरा का, उसे एक्सपेंड करने के लिए यहाँ पर खर्च होगा। और बाकी जो पाँच सौ करोड़ रुपए है वो प्रमोटर हिस्सा बेच रहे हैं। तो प्रमोटर्स अपने इस कंपनी से निकलना चाहते हैं, ये एक इसका दूसरा नेगेटिव पॉइंट्स हो गया। ओके, एज वेल एज कितने इक्विटी शेयर्स आ रहे हैं तो one crore eighty seven lakh sixty eight thousand seven fifty equity shares आपको मार्केट में ट्रेड होते हुए नजर आएंगे। ओके, और जो इनके एम्प्लॉयज़ है उन्हें शायद फिफ्टीन रुपीज़ पर शेयर के हिसाब से कम में उनका एप्लीकेशन लग जाएगा, तो उन्हें यहाँ पर फ़ायदा हो जाएगा। अगर बात की जाए तो किसके लिए कितना हिस्सा रखा हुआ है, तो जैसे कि फिफ्टी परसेंट हिस्सा इन्होंने रखा हुआ है बी एफ एस एल के लिए एंड क्यू आई बी के सॉरी क्यू आई बीज़ के लिए जो इनके आ, आ, बड़े कस्टमर्स होते हैं उनके लिए, एंड फिफ्टीन परसेंट जिसमें एंकर इन्वेस्टर्स भी आते हैं। एच एन आई की बात की जाए तो उनके लिए फिफ्टीन परसेंट और रिटेल इन्वेस्टर जैसे बर्गर किंग में, हैप्पीएस्ट माइंड में केवल टेन परसेंट रखा था, इसने थर्टी फाइव परसेंट रख रखा है। तो काफ़ी अच्छी बात है, बहुत चांसेस हो जाएंगे, जैसे कि मेरा नहीं लगा था या दूसरे लोगों का नहीं लगा था, तो उन लोगों को चांसेस बढ़ जाएंगे यहाँ पर इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए और I P O मिलने के लिए। तो तो ये हो गई दूसरी बात। अगर कहाँ कहाँ ये I P O list होगा तो B S E and N S E पे आपको लिस्ट होता हुआ नजर आ जाएगा। ओके, एंड तीसरी नेगेटिव अगर बात बताना चाहूँ तो देखिए यहाँ पर पी रेशो, पी रेशो की वजह से ही हम एक्चुअली शेयर्स को पता करते हैं कि क्या वैल्यू चल रही है। ऑलरेडी एफ एम सी जी के बिस्किट के बहुत सारे कम यहाँ पर आपको लिस्ट होते हुए नज़र आ जाएंगे। और आपने शायद क्रेमिका ने खाया हो, बट ब्रिटानिया पार्ले पार्ले जी बिस्किट ये आपने बचपन से ही खाते आए होंगे। ओके एंड इनके जो PE ratio है वो अलग है। ओके और काफ़ी कम पीई पे मिल रहे हैं, बट यहाँ का पर जो क्रेमिका जो हमारा मिसेस बेक्टर है, जो हमारा आईपीओ आने वाला है, वो उसका पीई काफ़ी ज़्यादा है। तो अगर नेस्ले इंडिया की बात की जाए तो लगभग पचासी के पीई पे मिल रहा है, ब्रिटानिया लगभग बावन, प्रताप स्नैक्स की बात की जाए एक सौ तेरह और डी एफ एम फूड्स की बात की जाए अट्ठानवे, और I T C का भी लगभग सोलह या ग्यारह के I P के आसपास है, जो कि वो भी बिस्किट में काफ़ी अच्छा पार्टिसिपेट रखता है, क्योंकि जो क्रेमिका जो इनका बिस्किट का ब्रांड है केवल मार्केट में इंडिया में वन परसेंट रखता है और ब्रिटानिया सबसे ज़्यादा रखता है, उसके बाद पार्ले रखता है। और ऐसे ही ENGLISH OVEN के जो ब्रांड है, ENGLISH OVEN जो इनका ब्रेड्स बनाता है, ब्रिटानिया वहाँ पर भी नंबर वन पर है। ओके एज वेल एज उनका जो ब्रिटानिया का ENGLISH OVEN है, ENGLISH OVEN केवल छः परसेंट हिस्सेदारी रखता है। तो ये सारी काफ़ी नेगेटिव बात है, फिर भी इनका पी काफ़ी, और अगर इनके पी की बात की जाए तो इनका पी है छप्पन का इनका पी है, जो कि काफ़ी ज़्यादा, तो वैल्यूएशन के हिसाब से ये हमें काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर नज़र आ रहा है। तो तो ये तो हो गई सारी की सारी बातें इससे रिलेटेड। और अगर हम बात करें कि कंपनी का ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या चल रहा है, तो कंपनी का जो ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा है वो चल रहा है सिर्फ सेवेंटी परसेंट पे। तो सेवेंटी परसेंट का अभी से, जैसे सेवन आवर्स पहले आपको दिखा रहा है कि सेवेंटी परसेंट के प्रीमियम पे चल रहा है, काफ़ी अच्छी बात है। बट लिस्टिंग लिस्टिंग डेट से लेके अभी के बीच में काफ़ी यहाँ पर टाइम है, तो इसके बीच में कुछ भी हो सकता है, तो उस चीज़ को हमें ध्यान में रखना होगा। और अगर हम बात करें यहाँ पर कि आईपीओ में एग्जैक्टली होने क्या वाला है, तो देखिए आईपीओ की डेट पंद्रह है जो कि कल है, आईपीओ क्लोजिंग डेट सत्रह है जो कि उसके दो दिन बाद हो जाएगी। ओके तो यहाँ पर पंद्रह से सत्रह के बीच में आपको रखना है और लास्ट डेट में ही अप्लाई करिएगा। क्यों? क्योंकि लास्ट डेट में आपको पता चल जाएगा कि रिटेल इन्वेस्टर कितना एक्साइटेड है, क्यू आई बी कितने एक्साइटेड है, एच एन आई कितने एक्साइटेड है for this particular I P O, और ग्रे मार्केट का उसके दौरान कोई चेंजेस तो नहीं होते, तो वो सब चीज़ हमें ध्यान में रखनी होगी। दस का फेस वैल्यू होगी, two eighty six to two eighty eight price band है इसका, तो अगर आपको लगाना है तो टू एटी एट पे कट ऑफ प्राइस पे ही लगाइएगा। पचास शेयर का एक लॉट होगा जो आपको अप्लाई करना पड़ेगा। Okay and fresh issue and आपको बता ही दिया है कि ओ एफ एस कितना कितना है और फ्रेश इशू कितना है। अगर बात करें हम इसके टेंटेटिव डेट तो फिफ्टीन को ये शुरू हो रहा है, सेवनटीन को लास्ट डेट है। ओके एंड अगर बात करें the issue may list on December eight twenty eight, तो मे लिस्ट मतलब ट्वेंटी एट को हो भी सकता है या आसपास आसपास की डेट में हो जाएगा, शायद एक दो दिन बढ़ जाए या ट्वेंटी एट को एग्जैक्टली हो जाए। अलॉटमेंट अगर आपको मिलेगा तो बाईस ट्वेंटी सेकेंड को आपको पता चल जाएगी। ओके अगर नहीं मिलेगा ट्वेंटी थर्ड को आपको पैसे इनिशिएट कर दिए जाएंगे, आपका रिफंड इनिशिएट कर दिया जाएगा।
Credit of shares okay चौबीस तारीख को आ जाएंगे और अट्ठाईस तारीख को यहाँ पर मार्केट में लिस्ट होता हुआ आपको ये मिसेस बेक्टर दिख जाएगा। और जिसे मिला होगा अच्छा खासा प्रीमियम चल रहा होगा मार्केट में with in these particular days, मतलब फिफ्टीन से लिस्टिंग डेट है ट्वेंटी एट, इसके बीच में अगर कुछ नहीं होगा, थर्टीन डेज़ का टाइम है, कुछ नहीं होगा, मार्केट ऐसी चलती रहेगी, ऐसी भागती रहेगी, ओके, एफ पी आई ऐसे ही पैसे डालता रहेगा, तो ऑब्वियस सी बात है मार्केट ऊपर रहेगी, मार्केट ऊपर रहेगी तो ये I P O काफ़ी भागेगा और भागेगा तो आपको लिस्टिंग गेन देगा, प्रीमियम पे ओपन होगा। जैसे बर्गर किंग ने आपको एक सौ इकतीस परसेंट के रिटर्न्स दिए हैं, शायद ऐसे ही रिटर्न्स आपको मिलते हुए नजर आए। But it is all about the time, okay, क्योंकि एस बी आई कार्ड में आपको क्या हुआ क्या था वो आपको पता ही है, ऊपर वीडियो दे दूंगा, आपको एक अंदाज़ा आ जाएगा कि क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता, तो उसे भी वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। ओके, तो this is overall बात। अगर बात करें मिनिमम वन लॉट आप अप्लाई कर सकते हैं, फोर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड का बनेगा। मैक्सिमम लॉट आप थर्टीन ले सकते हैं सिक्स फिफ्टी शेयर्स का, जो one lakh eighty seven thousand two hundred rupees के आसपास होगा। ये रिटेल रिटेल इन्वेस्टर की बात की गई है। ओके, एंड उससे ज़्यादा आप जाते हैं ज़्यादा तो आप नॉन इंस्टीट्यूशंस में आ जाएंगे, तो वो सारी बातें होंगी। अगर pre issue shares of promoters की बात की जाए तो अभी लगभग fifty two point four five percent की हिस्सेदारी यहाँ पर है। और post issue of share holding मतलब I P O आने के बाद, मतलब लिस्ट होने के बाद प्रमोटर्स की हिस्सेदारी केवल इक्यावन परसेंट इस कंपनी में रह जाएगी। तो this is all. तो क्या करना है क्या नहीं करना, तो दो दिन का वेट करिएगा, सीधे एक दिन पहले आ जाइएगा, क्योंकि कुछ नेगेटिव पॉइंट्स है इस कंपनी में जो कि आपको नजर आते हुए दिखाई दे रहा है। अभी सेवेंटी परसेंट के सर्जेस मतलब प्रीमियम पे चल रहा है ये शेयर, ओके, ये पर्टिकुलर I P O. But अगर आ, कुछ मिसहैपनिंग होता है तो नीचे भी आ सकता है, लाइक एस बी आई cards. तो सब कुछ ध्यान में रख के अप्लाई करिएगा। और बाकी एनालिस्ट का भी आप देख लीजिएगा मार्केट में और सर्च करिएगा इसे गूगल्स पे जाके, गूगल की साइट पे जाके, तो आपको और आइडिया आ जाएगा कंपनी में हमें आ, करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दो दिन का वेट करिएगा, उसके बाद ही मैं भी सोचूंगा कि हमें इसमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं। थर्टी फाइव परसेंट रखा गया है रिटेल इन्वेस्टर के लिए, so you don't need to worry about that. So ये सारी बातें हो गई। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करिएगा, एज वेल एज हमारे इस channel boss of Indian share बाजार को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि इस तरीके की वीडियो आप दूसरे तक भी पहुंचा सके, वो भी इसका फ़ायदा उठा सके और आप भी। Thank you so much, God bless.